स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर और आज हम बात करने वाले हैं Covid 19 एंटीजन किट के बारे में और किस तरीके से इसमें टेस्ट परफॉर्म करते हैं, पूरा प्रोसेस हम इसमें देखने वाले हैं। तो चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। और इस तरीके से हमारे पास ये Covid 19 एंटीजन का पूरा किट का नया पैकेट आया हुआ है और इसको हम अनबॉक्स करके आपको दिखाएंगे और इसमें क्या-क्या चीज़ें आपको मिल जाता है, पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दिया हुआ है। बहुत आसान है समझने के लिए आपको, फिर भी हम आपको सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप देने वाले हैं इसमें और किस तरीके से टेस्ट परफॉर्म करते हैं वो भी आपको बताएंगे। स्टैंडर्ड क्यू Covid 19 एंटीजन का ये आपको पूरा नया पैकेट है और 25 टेस्ट किट आपको इसमें अवेलेबल हो जाते हैं और 25 टेस्ट आप इसके द्वारा लगा सकते हैं एक नया पैकेट के द्वारा। तो इसमें आपको कंटेंट्स जो हैं टेस्ट डिवाइसेस आपको 25 मिलेंगे, बफर ट्यूब आपको 25 मिल जाते हैं, नोजल कैप 25, स्टेराइल स्वैब आपको 25 मिल जाते हैं और इंस्ट्रक्शन के लिए आपको लिटरेचर इसके अंदर मिल जाता है जिसमें सारे प्रोसेस और सारी सावधानियां और जानकारी आपको उसमें मिल जाता है। तो जो भी टेस्ट किट आता है उसमें से जो लिटरेचर आता है उसको आप ज़रूर ध्यानपूर्वक पढ़ें, भले आपको कोई समझाए लेकिन उसके बाद भी आपको पूरा कंप्लीट ज़रूर पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपको सारी बातें समझ में आ जाता है स्टेप बाय स्टेप, तो कोई भी चीज़ें आपको मिस नहीं करना है। सावधानी बहुत ज़रूरी है और स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बहुत ज़रूरी है, तो उस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो हम इसको अनबॉक्स करके देख लेते हैं और इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें आपको मिलता है तो वो सारा जानकारी मैं आपको इसमें देता हूँ। तो ये आपके पास पहला जो इंस्ट्रक्शन इसमें सारा आपको आसानी से समझ में आ जाता है और पूरा इमेज भी इसमें दे रखा है स्टेप बाय स्टेप, तो आपको कोई दिक्कत होने वाला नहीं है इसमें। तो नेजल स्वैब आपको सैंपल लेना है, स्वैब के माध्यम से नेजल से आपको सैंपल इसमें ले लेना है। तो सैंपल ले करके आपको बफर में उसको ट्रांसफ़र करना है, मिक्स करना है अच्छे से और उसके बाद नोजल कैप लगा करके और आप टेस्ट किट में उसको 3 ड्रॉप रख देते हैं और टेस्ट रन हो जाता है। तो अभी हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा। तो ये इंस्ट्रक्शन आप इसमें आता है, ठीक है। उसके बाद आपको इसमें बफर ट्यूब मिल जाता है और ये भी 25 हैं और कैसे दिखाई देता है वो मैं आपको पूरा डिटेल में आपको दिखाऊंगा। तो ये 25 आपको बफर ट्यूब आपको मिलता है इसमें, पूरा जानकारी इसमें आपको दिया हुआ है। और उसके बाद ये स्टेराइल स्वैब है जिसके द्वारा आपको नेज़ल से सैंपल लेना है। तो नेज़ल स्वैब वाला सैंपल आपको जो है इसमें लेना है और उसके बाद आपको इसमें नेज़ल कैप भी आपको मिल जाता है। तो इस तरीके से ये नोज़ल कैप है और इसको आपको बफर ट्यूब के ऊपर लगाना है। जब आप सैंपल ले लेते हैं उसके बाद इसको उसमें लगाना है। और सबसे पहला चीज़ आप ध्यान दें, ये जो प्लास्टिक का स्टैंड है, जैसे टेस्ट ट्यूब के लिए स्टैंड आता है उसी तरीके से वो स्टैंड है, उसमें अच्छे से आपका बफर और ये स्टैंड हो जाते हैं। तो ये आपका टेस्ट डिवाइस है जो अभी हम ओपन करके इसमें देखेंगे और क्या-क्या चीज़ें कैसे दिखाई देता है वो सारा जानकारी आपको इसमें मिल जाएगा। तो ये बफर ट्यूब है जिसमें आपको सैंपल रखना है, जो नेज़ल स्वैब आप लेंगे वो सैंपल इसमें ट्रांसफ़र करना है। ये आप देख सकते हैं बफर इसमें फिल है और ऊपर अच्छे तरीके से ये कैप है, पेपर जो है उससे जो है अच्छे तरीके से कैप इसमें पूरा पैक करके दिया हुआ है। और इसको ओपन करेंगे तो आसानी से ओपन हो जाता है। जब आप टेस्ट लगाएंगे तो इसको आप ऊपर से ओपन करेंगे, उसके बाद इसमें जो स्वैब से सैंपल लेते हैं वो उसमें ट्रांसफ़र करना है। ये आपके पास नोजल कैप है जिसको आपको उसके ऊपर जो है ये आसानी से फिट हो जाता है और अच्छे से जब आप इसको लगा देंगे और उसके बाद ये आपका नोजल कैप है और इसके माध्यम से ही आपको ट्रांसफ़र करना है सैंपल आपके टेस्ट डिवाइसेस में। तो कंप्लीट आपको समझ में आने वाला है, इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखें। तो सबसे पहला ये आपके पास स्टेराइल स्वैब आता है, इसको आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद बहुत ही स्मूथ है ये और नेजल के माध्यम से आपको सैंपल पेशेंट का ले लेना है। वो सैंपल कैसे लेते हैं सारा प्रोसेस आपने पहले भी सीख चुका होगा। तो ये इस तरीके से आप इसको ऊपर उठा करके आप इसको सावधानीपूर्वक ओपन कीजिएगा, ठीक है। और ये स्टैंड कर लीजिए जो प्लास्टिक का अच्छी क्वालिटी का है, ये स्टैंड जो आया है तो इसके ऊपर आप इसको रख दीजिए, बहुत अच्छे से फिक्स हो जाता है। और इस तरीके से आप इसको ओपन कर देते हैं और ओपन करने के बाद अब ये जो है बफर ट्यूब, अब आपको सैंपल इसमें लेना है, लेकिन सैंपल लेने से पहले आपको इसमें लेबलिंग ज़रूर करना है, ठीक है। तो लेबलिंग कर लें कौन से पेशेंट का है। और इस तरीके से देखिए पाँच से छः बार आप अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए घुमा करके। सैंपल लेने के बाद इस तरीके से आप मिक्स कर लेंगे तो सैंपल अच्छे से उसमें आ जाता है। तो जो भी आपने सैंपल लिया है, सैंपल मिक्स करने के बाद अब आपको क्या करना है, ये जो नोजल कैप है, नोजल कैप लेकर के आप इसमें अच्छे तरीके से ऊपर फिट कर दीजिए और ये पूरा अच्छे तरीके से फिक्स हो जाता है, ठीक है। तो कहीं से भी ये देखिए आप अच्छे तरीके से इसको फिक्स कर देना है टाइट करके। और ये जब फिक्स हो जाता है उसके बाद आपको ये टेस्ट डिवाइस को ओपन करना है। टेस्ट डिवाइस को ओपन करने के बाद इस तरीके से आप इसको अपने हाथ में लेकर के और इस तरीके से देखिए कैसे सैंपल ट्रांसफ़र करना है। ये आपका पिपेट का काम करने लगा और इसमें आप थ्री ड्रॉप जो सैंपल जो है इसमें रख देंगे, थ्री ड्रॉप, ठीक है। तो इस तरीके से थ्री ड्रॉप आपने ट्रांसफ़र कर दिया है और आप इसको डिस्कार्ड भी कर सकते हैं, लेकिन अभी हम देख लेते हैं जब तक टेस्ट रन हो रहा है तब तक हम इसको रख रहे हैं और उसके बाद इसको हम डिस्कार्ड कर देंगे। इस तरीके से देखिए पंद्रह से तीस मिनट तक आपको ये रिपोर्ट दे देता है और तीस मिनट के बाद इसमें रिपोर्टिंग आपको नहीं देनी है। तो पंद्रह से तीस मिनट के अंदर जो रिपोर्ट आ रहा है वही रिपोर्ट वैलिड है और उसके बाद तीस मिनट के बाद वो फॉल्स है, उसको आपको रिपोर्टिंग नहीं करना है। तो इंस्ट्रक्शन में आपको स्पष्ट दिया हुआ है। तो इस तरीके से देखिए जैसे आगे बढ़ते जा रहा है आपका जो सैंपल आपने उसमें रखा है। और कंट्रोल और टेस्ट दो लाइनें हैं इसमें, कंट्रोल तो लाइन आ गया है और टेस्ट लाइन का वेट हम करते हैं। और उसके बाद जो है अगर कंट्रोल में केवल लाइन आया है, टेस्ट में नहीं आया है तो ये नेगेटिव सैंपल है, ठीक है। और उसके बाद अगर पॉजिटिव तब होगा जब टेस्ट और कंट्रोल दोनों में लाइन आपको दिखाई देता है तो ये सैंपल आपका पॉजिटिव है, कंट्रोल और टेस्ट दोनों में। अगर केवल टेस्ट में लाइन आता है, कंट्रोल में नहीं आता है तो इनवैलिड है ये जो किट है आपका, और वो आपको इनवैलिड माना मानना है आपको इसको। और ये लिटरेचर आपको दे रखा है, इसमें देखिए आप स्पष्ट आपको स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसेस इसमें दे रखा है, ज़रूर इसको पढ़ें आप वीडियो को रोक करके। तो thank you so much, बस यही बताना था और अपने दोस्तों में शेयर।